Hello friends, welcome to cartomancy lovereadings। कैसे हैं आप सब? आई विश कि आप सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी pick a card reading है उसका टॉपिक ये है कि क्या आपके पर्सन आपको सॉरी बोलेंगे, क्या उन्हें गलती का एहसास है। तो हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन है और कार्ड मैंने पहले से निकाल के रख लिए हैं। तो दो ऑप्शन है, ये फर्स्ट है ये वाइट क्रिस्टल और सेकंड है ये ब्राउन क्रिस्टल। तो पहला है ये वाइट क्रिस्टल और सेकंड है ये ब्राउन क्रिस्टल। तो इसमें हम देखेंगे कि आपके पर्सन आपको आ, क्या सॉरी बोलना चाहते हैं, क्या उनको एहसास है कि उन्होंने आपको हर्ट किया था। और तो हमारा टॉपिक आज का यही है। तो मैं आपकी रीडिंग में आपको मिलती हूँ। ये जनरल रीडिंग है, साथ में टाइमलेस है, तो जो भी पॉइंट्स आपको रेजोनेट करता है आप उसे लीजिए। और साथ में अगर आपको रीडिंग अच्छी लगती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में कमेंट भी करिए कि आपको ये रीडिंग रेजोनेट होती है तो। सो, मैं आपकी रीडिंग में आपको मिलती हूँ। तो ये रीडिंग उनके लिए है जिन्होंने ये ग्रुप वन चूज़ किया है, ये स्टोन, वाइट स्टोन। तो देखते हैं आपके पर्सन क्या सॉरी फील करते हैं, उन्होंने जो गलती की है क्या उसका उन्हें एहसास है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आप दोनों के बीच में क्या सिचुएशन चल रही है, तो उसके लिए हम प्लेइंग कार्ड्स में देखेंगे, फिर हम टैरो कार्ड्स में देखेंगे क्या वो सॉरी फील करते हैं। तो प्लेइंग कार्ड्स में जो कार्ड्स आए हैं वो है एस ऑफ क्लब, तो एरीज, लियो और Sagittarius, two of spade, Gemini, Libra, Aquarius, six of diamond, Taurus, Virgo और कैप्रिकॉन, क्वीन ऑफ डायमंड, तो यहाँ पर है टॉरस, वर्गो और Capricorn, king of heart, Cancer, Scorpio, Pisces, queen of clubs, Aries, Leo और सेजिटेरियस की एनर्जी फिर से है। एंड ऑफ द डेक है सिक्स ऑफ क्लब। तो यहाँ आप लोग के बीच में मुझे यहाँ दो सिनेरियोज दिख रहे हैं। तो पहला सिनेरियो ये है कि आपके जो पर्सन हैं वो ऑलरेडी किसी से लीगली कनेक्टेड हैं या लीगली कमिटेड रिलेशनशिप में हैं, और जिस भी पर्सन से ये कमिटमेंट में है वो पर्सन जो है वो रिच है या फिर उनके पास फाइनेंशियल बहुत ज़्यादा ये पर्सन के पास है, जिनसे भी इनकी मैरिज हुई है। ऑलरेडी मैरिड हो सकते हैं आपके पर्सन और जिनसे मैरिज मैरिज हुई है वो रिच पर्सन से इनकी मैरिज हुई है। तो आपके पर्सन अभी ना चाहते हुए भी आपसे सपरेशन में है, ठीक है, आपसे सपरेशन में है, आपसे अलग हैं। यहाँ पर है सिक्स ऑफ डायमंड और क्वीन ऑफ क्लब्स। तो ये पर्सन आपको, आप इस पर्सन के बहुत अच्छे दोस्त थे या आपको बहुत सबसे अच्छा फ्रेंड समझते हैं, आपको एक ऐसा पर्सन समझते हैं जो कि बहुत एनर्जेटिक, डायनामिक और एनर्जेटिक है। आप बहुत, आपको आ, आपको ऐसे पर्सन आपको समझते हैं जो कि बहुत ज़्यादा उनमें एक्टिव, आप बहुत ज़्यादा एक्टिव टाइप के पर्सन हो, ऐसे टाइप का आपको समझते हैं। तो ये पर्सन आपसे अट्रैक्शन भी फील करते हैं। आप दोनों के बीच का जो मेन प्रॉब्लम हुआ है वो है कम्युनिकेशन गैप। दोनों के बीच में कम्युनिकेशन से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स हुई है, मिसकम्युनिकेशन हुई है, एक दूसरे की बात आप लोग समझे नहीं, ऐसे टाइप का भी सिचुएशन है। तो आपके पर्सन अभी आपसे सेपरेशन में है और यहाँ किंग ऑफ हार्ट से रिप्रेजेंट हो रहे हैं। तो ये जो सेपरेशन हो सकता है इसी पर्सन की तरफ से हुआ हो, आपके पर्सन की तरफ से हुआ हो, और इन्होंने इसलिए सेपरेशन आपसे लिया या आपसे बिल्कुल बात करना कम कर दिया या बंद कर दिया क्योंकि आप ये पर्सन ऑलरेडी कमिटेड रिलेशनशिप में थे। अब सेकंड जो सीन मुझे यहाँ दिख रहा है कि अगर आपके पर्सन अनमेरिड हैं, ठीक है, और आप भी अनमेरिड हैं, तो उस सिचुएशन में ये जो पर्सन है इनको कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली थी बाहर, हो सकता है वर्क से रिलेटेड कोई अपॉर्चुनिटी मिली थी या बेसिकली वर्क से रिलेटेड अपॉर्चुनिटी मिली थी जहाँ की इनको काफ़ी अच्छी सैलरी मिल रही थी और जिसकी वजह से ये पर्सन उस अपने अपने जो काम में बहुत ज़्यादा बिजी हो गए और इन्होंने आप आपके ऊपर कम ध्यान देने लगे और साथ में आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन गैप भी हो गया। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी दिख रहा है कि आप हो सकता है इस पर्सन के लाइफ में ऑनलाइन आप मिले हो, आप दोनों एक दूसरे के बारे में ऑनलाइन इंटरनेट डेटिंग से आप मिले हो, ये भी यहाँ सीन हो सकता है। तो बेसिकली अगर आपके आपके जो पर्सन हैं, सेकंड सिनेरियो मैंने आपको बता दिया, और बेसिकली जो मुझे दिख रहा है आपके पर्सन के लाइफ में दो पर्सन हैं और आपके पर्सन का ऐसा सिचुएशन है कि जो पहले वाले पर्सन जो इनके साथ मैरिज जिनकी हुई है उनसे भी अट्रैक्टेड हैं और ये आपके साथ भी बहुत अट्रैक्शन फील करते हैं। तो देखते हैं उन्होंने जो भी किया है क्या उसके लिए वो सॉरी फील करते हैं। तो हम टैरो कार्ड से देखेंगे। तो टैरो कार्ड में सबसे पहले जो आया है वो है हेरोफेंट, ठीक है, सबसे पहला कार्ड आया है हेरोफेंट का कार्ड। उसके बाद है princess of swords, princess of swords और है प्रिंसेस ऑफ कॉइन्स, मतलब पेज ऑफ सोर्ड्स और पेज ऑफ कॉइन्स आया है। Page of coins, page of pentacles को बोलते हैं, और है queen of coins, queen of pentacles, the empress, sorry empress हमें रिवर्स्ड आया था, एम्प्रेस, और साथ में यहाँ पर है किंग ऑफ कप्स, और ओवरऑल एनर्जी है सेवन ऑफ सोर्ड्स। ठीक है, तो यहाँ तो मैंने आपको साइंस ऑलरेडी बता दिए हैं, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn और जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस। तो यहाँ जो है हेरोफेंट का कार्ड है, तो आप दोनों के बीच में कुछ रिलीजियस प्रॉब्लम हो सकती है, रिलीजियन से रिलेटेड आप लोग अलग-अलग हो सकते हैं, या फिर आप दोनों के जो, आपके जो पर्सन है वो स्टेटस का प्रॉब्लम है, स्टेटस आप दोनों का अलग-अलग है, ये प्रॉब्लम यहाँ हो सकता है। तो कुछ लोगों के लिए मुझे ये दिख रहा है कि आपके जो पर्सन है वो ऑलरेडी मैरिड हैं, और जिससे भी मैरिड हैं वो बहुत अच्छे सोसाइटी में उनका जो है फाइनेंशियली बहुत रिच पर्सन से इनकी हो सकता है मैरिज हुई हो, और जिसकी वजह से इन्होंने आपके साथ कम्युनिकेशन बिल्कुल बंद कर दिया। ठीक है, आपको ये एम्प्रेस की तरह देखते हैं, पर यहाँ पर रिवर्स्ड आया है, तो मीन्स कि इन्होंने आपके आपसे आपके लिए प्यार होते हुए भी इन्होंने रिलेशनशिप को बिल्कुल कट कर दिया, रिलेशनशिप को एंड कर दिया, आपसे बात करना बंद कर दिया, क्योंकि ये दूसरी जगह कमिटेड रिलेशनशिप में आ चुके थे, शायद इसलिए इन्होंने ऐसा किया। फिर उसके बाद है हमें पेज ऑफ कॉइन्स और किंग ऑफ कप्स। तो ये पर्सन डेफिनेटली इन्होंने जो आपको हर्ट किया है उसके लिए ये आपसे माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि ये आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, इनके दिल में आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग इमोशंस है, जैसे कि यहाँ किंग ऑफ कप्स से ही ये डिनोट हो रहा है। तो किंग ऑफ कप्स कोई ऐसा पर्सन को डिनोट करता है जो कि आपको बहुत, आपके ऊपर ही इनका कंसंट्रेशन रहता है, आपके ऊपर ध्यान रहता है कि, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि ये आपको बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया में भी स्टॉक करते हैं, आपके फेसबुक अकाउंट या जहाँ पर भी आपके अकाउंट्स है, या फिर आपकी फ़ोटो ये पर्सन जो है देखते हैं, आपके बारे में बहुत ज़्यादा ये पर्सन इमोशनल हैं, आपको लेके काफ़ी इमोशनल हैं। साथ में इनको ऐसा भी लगता है कि आप इनको बहुत ज़्यादा जितना रेस्पेक्ट देते थे, आप इनको जितना ज़्यादा प्यार देते थे उतना और कोई नहीं देता, आ, कोई भी इनको उतना प्यार नहीं देता। तो फिर भी इन्होंने आपको बहुत हर्ट किया और इनको ऐसा लगता है अगर ये आपको सॉरी बोलने आएंगे तो शायद आप इनका सॉरी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ऐसे इनके दिल में फीलिंग्स है। क्योंकि वो आपको सोशल मीडिया में जब देखते हैं, हो सकता है आप ऐसे पोस्ट कर रहे हो जिसकी वजह से आपके पर्सन को लगा हो कि आप इंटरेस्टेड नहीं हैं या फिर आपने ही इनको ब्लॉक कर दिया है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा हर्ट हो गए थे, इसलिए आपने ही इनको ब्लॉक कर दिया है। पर आपके जो पर्सन है वो डेफिनेटली आपसे सॉरी बोलना चाहते हैं, ठीक है। वो आपको ये ऑफ़र करना चाहते हैं, ये कॉइन, ये कॉइन ऑफ लव, तो ये आपको ऑफ़र करना चाहते हैं, वो आपको सॉरी बोलना चाहते हैं क्योंकि इसे कवर कर रहा है किंग ऑफ कप्स। तो ये इन चीज़ों को सोचकर, जो आपके साथ इनकी जो प्रॉब्लम्स हुई थी उनको सोच के बहुत ज़्यादा ये अपसेट हो जाते हैं और ये आपसे ज़रूर माफ़ी मांगना चाहते हैं। इन्होंने जो भी किया था वो आपको हो सकता है डिसिप्शन लगा हो क्योंकि इन्होंने किसी आपको छोड़ के किसी और से मैरिज कर ली, या फिर अपने जो सेकंड सिनेरियो है मैं उसके बारे में बताऊंगी आपको। पहले मैं फर्स्ट सिनेरियो बताऊंगी जो कि मैरिड पर्सन से डील कर रहे हैं। यहाँ सेवन ऑफ सोर्ड्स बता रहा है कि आपको तब ऐसा लगा कि इस पर्सन ने आपको डिसिप्शन किया है, डिसिप्शन दिया है, पर इनको बहुत ज़्यादा फियर था, सोसाइटी का फियर था कि सोसाइटी के खिलाफ जाके ये आपके साथ जो है रिलेशनशिप कंटिन्यू नहीं कर पा रहे थे, इसलिए इन्होंने आपको हर्ट किया। कुछ इन्होंने आपको हर्टिंग वर्ड्स कहे जिससे कि आप इनको भूल पाओ, ऐसा इन्होंने सोचा, क्योंकि यहाँ पर पेज ऑफ सोर्ड्स है, तो इन्होंने आपको जिससे कि आप इन्हें भूल पाओ, इसलिए इन्होंने आपको कुछ हर्टिंग वर्ड्स कहे। पर अब इनका जो हाल है वो किंग ऑफ कप्स की तरह है, ये आपको सॉरी बोलने के लिए तरस रहे हैं, पर छुपा भी रहे हैं कि इनके दिल में ये फीलिंग्स है। तो इनका भी जो हार्ट चक्रा जो है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रीन यहाँ कार्ड्स आए हैं, तो ये हार्ट चक्रा को डिनोट करते हैं। तो ये बता रहा है कि आपके पर्सन बहुत हार्ट अपने दिल में ये बहुत गहराई से ये फील करते हैं कि उन्होंने ये गलती की है। और सेकंड सिनेरियो में अगर आपके पर्सन अनमैरिड से आप डील कर रहे हैं, आपके पर्सन भी मैरिड नहीं है और आप भी मैरिड नहीं हैं, तो इस पर्सन ने स्टेटस और फाइनेंसेस, स्टेटस फाइनेंसेस अपने वर्क को ज़्यादा इन्होंने हमेशा प्रायोरिटी दी और जिसकी वजह से इन्होंने हो सकता है आपके साथ प्यार होते हुए भी रिलेशनशिप को कट किया और आपको कुछ वर्बली इन्होंने बोला है, वर्बली या फिर रिटर्न में इन्होंने आपको कुछ बोला है, जिसकी वजह से इनको भी पता है कि आप, इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है। तो अब ये पर्सन आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं। तो यहाँ ये दिख रहा है कि आपके पर्सन माफ़ी आपसे मांगना चाह रहे हैं। तो हमें जो यहाँ गाइडेंस के लिए आपके लिए कार्ड आया है वो है a new romantic cycle begins. तो डेफिनेटली इस पर्सन से आपकी दोबारा चीज़ें ठीक हो सकती है, एक न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिन शुरू होगी। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपके लाइफ में कोई नया पर्सन ही आए, क्योंकि शायद आप इस पर्सन को माफ़ नहीं कर सकते, इन्होंने जो भी आपके साथ किया पास्ट में। तो आपके लाइफ में कोई नया पर्सन आ सकता है जो कि आपके लाइफ में वो खुशियाँ लाए। और कुछ लोगों के लिए भी हो सकता है कि यही पर्सन आपके पास वापस आए और आपसे माफ़ी मांगे। Conclusion are within reach. तो अब सारे चीज़ें हैं जो अनरिजॉल्व थी वो धीरे धीरे उनसे पर्दा हट रहा है और कंक्लूजन निकल रहा है, सारी चीज़ों का हल निकल रहा है और चीज़ें ठीक होने वाली है। ठीक है, तो आपके हमारा जो क्वेश्चन था क्या वो उनको एहसास है कि उन्होंने आपको हर्ट किया था, तो डेफिनेटली उनको एहसास है कि उन्होंने हर्ट किया था और वो आपको माफ़ी मांगना भी चाहते हैं। तो ये रीडिंग उनके लिए थी जिन्होंने ये ग्रुप वन चूज़ किया था। So thanks for watching, thank you friends. ये रीडिंग उनके लिए है जिन्होंने ये ग्रुप टू चूज़ किया है, आ, ये ब्राउन स्टोन। तो देखते हैं कि आपके पर्सन और आपके बीच में अभी सिचुएशन क्या है, क्या वो आपको सॉरी बोलना चाहते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ eight of clubs, three of spade, jack of heart, king of heart, queen of heart, ace of club और यहाँ एंड है में है फाइव ऑफ स्पेड। आप दोनों के बीच में क्या सिचुएशन है? पहले यहाँ साइन है Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Gemini, Libra, Aquarius और एरीज, लियो और सैजिटेरियस तो मैंने आपको बता दिया है। तो आपके पर्सन और आपके बीच में क्या सिचुएशन है? देखिए, इस पर्सन ने कुछ ऐसा किया है, आपको हो सकता है आपके वर्क से रिलेटेड कुछ बात इन्होंने बोली है, या फिर इन्होंने अपने वर्क में ज़्यादा फोकस किया है और जो भी रिलेशनशिप है उसमें इन्होंने ज़्यादा अपना एफर्ट नहीं डाला।
ठीक है, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में या कम्युनिकेशन के थ्रू इन्होंने कुछ ऐसा बोला है जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा हर्ट फील हुआ है। आप बहुत ज़्यादा इस थ्री ऑफ स्पेड की एनर्जी में हैं, इस बहुत ज़्यादा हर्ट फील हुआ है। उसके बाद आप दोनों के बीच में यहाँ सेपरेशन हुआ है। आप दोनों बिल्कुल सेपरेशन में हैं या फिर आप दोनों के बीच में जैसे एक डिवोर्स हो जाता है वैसा सिचुएशन है। तो आपके जो पर्सन है उन्होंने आपको हर्ट बहुत किया है और हो सकता है ये ऑलरेडी किसी दूसरे के साथ थे रिलेशनशिप में, कुछ लोगों के लिए हो सकता है दूसरे के साथ थे रिलेशनशिप में और इन्होंने आपसे भी कमिटमेंट किया था कि ये आपसे मैरिज का कमिटमेंट किया था, पर उन्होंने वो आपको आपसे वो कमिटमेंट निभा नहीं पाए। हो सकता है कि आप इस पर्सन का आपके साथ आप दोनों हस्बैंड वाइफ भी हो सकते हैं, तो हो सकता है इस पर्सन ने आपके साथ रिलेशनशिप होते हुए किसी थर्ड पर्सन के साथ जो है रिलेशनशिप रखा हो, जो कि आप दोनों मीन्स आपसे कम एज में हो सकते हैं, इमेच्योर हो सकते हैं। तो ऐसा ये कार्ड्स जो है बता रहे हैं। ठीक है, तो आप दोनों के बीच में ऐसा मुझे दिख रहा है कि अभी सेपरेशन है, क्योंकि फाइव ऑफ सोर्ड्स है, बिल्कुल रिलेशनशिप आपने कट कर दिया है क्योंकि इस पर्सन ने आपको हर्ट किया है एक तरीके से। तो यहाँ पर है टेन ऑफ सोर्ड्स, क्या उन्हें एहसास है कि उन्होंने आपको हर्ट किया था? तो उसका आंसर है ten of sword, page of sword और स्टार, सिक्स ऑफ वैन और knight of cups, king of wands और यहाँ पर है हेरोफेंट। तो आपके पर्सन ने आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है, आपको आपकी ईगो को भी इस पर्सन ने बहुत ज़्यादा हर्ट किया है। हो सकता है आपको किसी वर्क से रिलेटेड आपको इन्होंने कुछ बोला हो, ऐसा हो सकता है, या जो भी है, या इस पर्सन ने अपने ईगो में आके आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है। ये हमेशा ये ऐसे इन्होंने दिखाया है कि ये अपने आप को हाई इसमें रखते हैं, हाई रिगार्ड में रखते हैं और दूसरे को थोड़ा नीचे रिगार्ड में देखते हैं, ऐसा टाइप का। तो ऐसे टाइप का आपको फील हुआ, मीन्स क्योंकि यहाँ पर हेरोफेंट भी है तो स्टेटस का भी आप दोनों में प्रॉब्लम हो सकता है। हो सकता है स्टेटस को लेके आपका कुछ इन्होंने कुछ कहा हो जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम आई हो। तो इस पर्सन ने अपने प्राइड और ईगो में आके अपने सक्सेस के इनका जो है इनका सक्सेस इनके दिमाग में चढ़ गया था, जिसकी वजह से इन्होंने आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुंचाई है, बहुत ज़्यादा इन्होंने आपको हर्ट किया है, क्योंकि यहाँ देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स है। ये कार्ड बता रहा है कि बहुत अल्टीमेट पेन आपने फील किया है इस पर्सन की वजह से। तो यहाँ पर है नाइट ऑफ कप्स, तो क्या उन्हें ये एहसास है? हमारा क्वेश्चन ये है। तो आपके जो पर्सन है वो चाहते हैं, वो ऐसा सोचते हैं कि आप उन्हें आ, वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, क्योंकि मुझे यहाँ देखिए यहाँ पेज ऑफ सोर्ड्स है। उन्होंने जो भी पास्ट में अपने ईगो में आके आपको कहा था उसके लिए वो फील कर रहे हैं अब, और वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें आया है नाइट ऑफ कप्स। ठीक है, तो ये दोबारा आके आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, पर इनका जो ये एटीट्यूड है वो इतना स्टेबल टाइप का नहीं है। इनको कभी लगता है कि मांगू, कभी लगता है नहीं मांगू, तो मीन्स इनके अंदर बहुत ज़्यादा ईगो इश्यूज है, जिसकी वजह से ये सामने आके आपसे माफ़ी नहीं मांग पा रहे हैं। और साथ में ये आपको अब जब देख रहे हैं कि आपके अंदर वो हीलिंग हो रही है, आपके अंदर वो चेंजेस हो, हो रही है, क्योंकि यहाँ पर स्टार कार्ड आया है, तो ये बता रहा है कि आपके पर्सन अब आपको देख रहे हैं, हो सकता है आपको सोशल मीडिया में देख रहे हैं और देख रहे हैं आपके अंदर काफ़ी चेंजेस आ गए हैं, आप खुद को हील कर रहे हो जो भी पास्ट में आपका हुआ था। तो इनके अंदर फिर से ये पर्सन आपके तरफ आना चाह रहे हैं, ये चीज़ों को अब आपके तरफ ठीक करना चाह रहे हैं। जब देख रहे हैं कि आप खुद को हील कर चुके हो तो अब ये चाह रहे हैं कि आपसे बात करें और जो भी सिचुएशन है उसे ठीक करे। ठीक है, यहाँ पर हेरोफेंट की भी एनर्जी है, तो आप लोग के बीच में स्टेटस का इश्यू हो सकता है, जिसकी वजह से मेन प्रॉब्लम्स आई है। तो क्या उन्हें एहसास है? तो इस पर्सन का ऐसा है कि इन्हें कभी एहसास होता है, फिर कभी इनको लगता है, मीन्स कांस्टेंट नहीं रहता है। इनको कभी लगता है कि इनकी गलती थी, कभी लगता है कि ये सिचुएशन के अकॉर्डिंग हो गया है तो आपको इस चीज़ को माफ़ कर देना चाहिए, ऐसे उनको फील होता है। तो ये खुद से आके आपको सॉरी बोलते हुए मुझे यहाँ नहीं दिख रहे हैं। ठीक है, ये दूर से ही, ऐसे दूर से ही आपको सॉरी बोलना चाहते हैं, मीन्स अपने एक्शन से बोलना चाहते हैं, अपने ज़बान से ये पर्सन जो है नहीं बोलना चाहते, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा ईगो इश्यूज हैं। अब देखते हैं, emotions are running high and don't let your past hold you back. तो ये दो कार्ड्स आए हैं। तो इमोशंस आर रनिंग हाई, आप इस पर्सन से इतने ज़्यादा हर्टेड हो कि आपने जो है आपको कभी-कभी नींद नहीं आती, आप इस पर्सन के लिए रोते भी हो कि इन्होंने आपके साथ ऐसा क्यों किया।
तो ये जो इमोशंस आर रनिंग हाई यही बता रहा है कि हेवीली आप इमोशनल हो जाते हो जब आप उन चीज़ों के बारे में सोचते हो। तो आपके लिए एंजल का ये गाइडेंस है कि इन चीज़ों से आपको हटके और don't let your past hold you back. तो पास्ट की चीज़ों को आपको हटाना होगा, आगे के तरफ आप देखिए। जो इस पर्सन ने किया वो उनको, अगर आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है इस पर्सन ने तो उनको उनका कर्मा ज़रूर मिलेगा। और कर्मा का जो है वीडियो भी मैंने डाला हुआ है, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो उनका, उन्होंने जो गलती की है उनका कर्मा उनको मिलेगा, पर आप अपने आप को इस तरीके से पेन आपको नहीं देना चाहिए, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इस, आप सेंसिटिव पर्सन हो और इस पर्सन ने आपको हर्ट किया है। तो अभी आपको अपने हीलिंग में भी वर्क करना चाहिए। आप हील्ड हो भी रहे हो, आप अच्छा काम कर रहे हो कि आप हील खुद को कर रहे हो, और ये इस पर्सन को भी नज़र आ रहा है। और ये पर्सन भी चाहते हैं कि इन्होंने जो भी पास्ट में किया है उसके लिए वो आपसे माफ़ी मांगे, आ, पर ये सामने से आके ऐसे अपने मुंह से आपको माफ़ी नहीं मांगेंगे, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा ये दिख रहा है स्टेटस या इस चीज़ का ईगो है, जिसकी वजह से इनके दिल में तो है ये आपसे सॉरी फील, ये सॉरी फील करते हैं, पर ये आपको माफ़ी सामने से आके नहीं मांगते हुए मुझे दिख रहे हैं। ठीक है, पर इन्हें एहसास है कि इन्होंने गलती की है और जो भी गलती की है उससे आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुंची है। ठीक है, तो ये रीडिंग उनके लिए थी जिन्होंने ये ग्रुप टू चूज़ किया था। So thanks for watching, thank you.